next question question says a light ray enters a solid glass sphere of refractive index mu is equal to root 3 at an angle of incident 60 degree the ray is both reflected and reflected at the farther surface of the sphere the angle in degrees between the reflected and reflected rays at this surface is so हमें बताना अगर integer type सवाल है के reflected और refracted rays जो final surface पे होएंगी उनके बीच में एंगल क्या होएगा so simple सवाल है अच्छा सवाल है I will say है ठीक है so scenario यह है कि यहां पर आपकी रे ऐसे incident हुई है 60 degree के एंगल पर यह आपका root 3 इसका refractive index है यहां पर आपकी रे ऐसे आई है तो इस case में यहां पर इस surface पर अगर हम snail's law लगाएंगे तो हम क्या सकते हैं अच्छा पहले लिख लेते हैं n1 sin i is equal to n2 sin r so 1.sin 60 is equal to root 3 multiplied by sin r which implies sin r1 एक काम करते हैं इसको r1 कह लेते हैं sin r1 will be equal to एक पूरह लिख लेते हैं so this will be equal to root 3 by 2 will be equal to root 3 sin r1 which implies sin r1 वो आ गया 1 by 2 which implies r1 हो गया आपका 30 degree इसका मतलब यह है कि ray यहां से यह आपका normal है इससे 30 degree के angle पर ऐसे यहां पर जाएगी आलाइक तो यह angle आपका 30 degree का यह बना है यहां पर एक जो interesting चीज है जिसमें अक्सल लोग student गडबड कर जाते हैं वो यह है कि इस surface पर जब आप normal बनाएंगे तो यह तो हमने tangent डाली normal बनाएंगे वह आपका normal जो है वो center से पास करेगा तो यह आपका angle 30 degree का हुआ है अब यहां पर ray आपकी reflect भी किया और reflect भी किया है ठीक है तो that is the case यहां पर जो आपका यह जो extended normal है यहां से ray आपकी इस direction में ऐसे move करेगी अगें यहां पर फिर यह equation करेंगे तो यह वाला angle आपका 60 degree आ जाएगा तो यह आपका 60 degree ऐसे vary कर गया है तो 60 degree का इस surface पर ऐसे division आपका यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा clockwise direction में अब जो हमें बताना है वो ray आपकी यहां से reflect भी की है तो इस surface पर जब reflection होएगा तो वो रे इधर आएगी थोड़ा सा angle थोड़े से गड़बड हो गए बड़ ठीक भावना है ठीक ठीक लगा लेना तो यह 30 degree का angle होएगा तो यह आपकी reflected रहे है यह आपकी reflected है और यह वाली ray आपकी जो नॉर्मल है उससे reflect रिफ रेक्टेड रहे है ठीक है इन दोनों की बीच में आम एंगल बताना है क्या होएगा तो यह अगर नॉर्मल अगर देखेंगे तो नॉर्मल से 30 का एंगल है नॉर्मल से 60 का एंगल है यह वाला देखेंगे तो इस एंगल विल बी 90 डिए बेसे अन देस्ट सम कहा सकते 90 बुट विद राइट आंसर फो इस प्रब्लम